class 9th के mp board के सभी विद्यार्थियों, लो जी आ चुका आपका एकदम ओरिजिनल प्रश्न पत्र यहाँ पर, ठीक है। निम्नलिखित का ऊर्ध्वराज पदार्थ नहीं है नमक, बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम इत्यादि है उपधातुएं। एटॉम शब्द का प्रयोग किसने किया था? जॉन डाल्टन ने। कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने। पौधों में जल एवं खनिज का संवहन होता है जाइलम के द्वारा। विस्थापन में परिवर्तन की दर कहलाती है वेग, ठीक है। तापमान बढ़ाने पर कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ती है। विलयन एक क्या है? समांगी मिश्रण है। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। पादप कोशिका की भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है। इसके बाद में हम बात करें तो यहाँ से देखिए स्थायी ऊतक की कोशिकाएं विभाजित नहीं होती। पर न्यूटन का जो नियम है, प्रथम नियम जड़त्व पर आधारित है। तापमान का मात्रक की बात करें तो केल्विन आ जाएगा, जेल का आ जाएगा।
हम्म, एक ऐसी धातु जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है तो पारा। संवेग का एसआई मात्रक क्या है? किलोग्राम है, मीटर सेकेंड इनवर्स। तंत्रिका ऊतक का नाम बताइए, न्यूरॉन। और हृदय की पेशियाँ किस प्रकार की पेशियाँ है? अनैच्छिक। हो गया। चलिए अब है सत्य और असत्य, ठीक है। सत्य सत्य ये है तो हृदय की पेशियाँ ऐच्छिक पेशियाँ होती है, बिल्कुल आपका ये असत्य बात है, क्योंकि इसी के ऊपर आपको घुमा फिरा कर बोला था कि हृदय की पेशियाँ किस प्रकार की होती है। तो अपन लिखेंगे यहाँ पर ऐच्छिक, तो ये ऐच्छिक बोल रहा है इसलिए ये बात होगी आपकी असत्य। कंपोस्ट में कार्बनिक पदार्थ तथा पोषक तत्व बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, बिल्कुल सत्य बात है ये। सर जे जे थॉम्सन ने एनोड किरणों की खोज की थी, ठीक है, तो ये आपकी असत्य है। और पौधों के को पोषक पदार्थ हवा, पानी, मिट्टी से प्राप्त होता है, सत्य है। हृदय पेशी कंकाल से जुड़ी होती है, ये आपका असत्य है। विभोज्योतक पौधों के में वृद्धि वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ये आपका सत्य है। हो गया। निम्न तापमानों को सेल्सियस इकाई में परिवर्तित कीजिए और निम्नलिखित तापमानों को केल्विन इकाई में भी परिवर्तित कीजिए। अब तो अच्छे से तैयारी करना है ना, जो बच्चा अच्छे से मेहनत करेगा, अच्छे से तैयारी करेगा ना, उसी को अच्छे नंबर आएंगे। अच्छा, ये तो अर्धवार्षिक पेपर की बात कर रहे हैं अपन, वार्षिक परीक्षा में जो बच्चा, ठीक है, अच्छे से तैयारी करना चाहता है और अच्छे नंबर प्राप्त करना चाहता है, ठीक है, उनके लिए मैंने पांच तरह के सेट बना दिए, A B C D E. Description में लिंक दे दूंगा, जाकर देखना, अर्धवार्षिक परीक्षा जैसे खत्म हो उस पर सॉल्यूशन के साथ दे रहा हूं वहां पर, तो पूरी चीजें है ना, तो आपको घबराना नहीं है, अच्छे से तैयारी करनी है, अच्छे से नोट्स भी तैयार कर लेना है ना, नहीं भी हो तो पीडीएफ के रूप में मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, नंबर आपको दिए जा रहे हैं, अब तो मेहनत कर लेना है ना, ठीक है। तो समांगी, समांगी और विषमांगी मिश्रणों में अंतर बताइए। विलयन की सांद्रता बताने वाली कोई दो विधि लिखिए। उपधातु क्या है, किसी एक उपधातु का नाम लिखिए। आप किस प्रकार के से पुष्टि करेंगे कि दिया हुआ रंगीन द्रव शुद्ध जल है। रदरफोर्ड द्वारा प्रस्तुत परमाणु के नाभिकीय मॉडल की व्याख्या कीजिए। बोर बेरी बरी स्क्रीन क्या है? तीन कक्षाओं वाले बोर के परमाणु मॉडल का चित्र बनाइए। परमाणु के अवपरमाणु कणों का नाम बताइए। पौधों में वाष्पोत्सर्जन के कार्यों का उल्लेख करना है। ऊतक को परिभाषित कीजिए, एक उदाहरण दीजिए। रेखित पेशी ऊतक का नामांकित चित्र। प्रारोशीर्षस्थ, प्रारोशीर्षस्थ कहाँ पाया जाता है? अदिश राशियों को परिभाषित कीजिए। त्वरण की परिभाषा देनी है, ऐसा ही मात्रक बताना है। न्यूटन की गति का प्रथम नियम, घर्षण को बढ़ाने के दो उपाय, संवेग से आप क्या समझते हैं, संतुलित बल क्या है, ठीक है। ये सारे प्रश्न आपके ऐसे हैं कि ये अर्धवार्षिक में तो आएंगे, प्लस वार्षिक में भी आपके कवर होने वाले हैं ना। आर्किमिडीज के सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, क्या कारण है कि कार्क जो है पानी में तैरता है जबकि कील डूब जाती है। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम, लाइसोसोम के कार्य बताने हैं, गोल्जी काय उपकरण के कार्य, ठीक है। चलिए इसके बाद में यहां से।